विजे देवरकुंडा और रश्मी का मंधना की फिल्म गीता गोविंदम 2018 में तेलुग में रिलीज हुई थी फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर एक सव करोड से भी ज्यादा कमाई की थी इसके बाद से काफी लंबे समय तक यह चर्चा थी कि इसका हिंदी रिमेक जरूर बनेगा कुछ दिन पहले रोहित शेटी ने यह ठैलान कर दिया कि उन्होंने इस फिल्म को हिंदी में बनाने के लिए रैट्स खरीद लिये हैं हाला की संजलीला भनसाली की यह दिल्ली तमन ना थी कि वे इसका रिमेक बनाना चाहते हैं सूतर के अनुसार विजय की यह फिल्म एक पैशनेट लव स्टोरी है और इसे अच्छा प्रतिसाद मिलने के बाद कई निर्माता इस फिल्म का रिमेक बनाना चाहते थे उन में से एक भनसाली भी थे उन्होंने फिल्म के राइट्स खरीदने में दिल्चस्पी दिखाई थी लेकिन चर्चा आगे बार नहीं सकी वहीं वे अन्य प्रोजेक्ट्स में व्यस्त हो गए इसलिए वे इस फिल्म का रीमेक बना नहीं पाए लेकिन अब रोहित इसका रीमेक बनाने आ रहे हैं कास्टिंग नहीं हुई फाइनल हाला कि रीमेक की कास्टिंग के लिए किसी भी अभिनेता का नाम चर्चा में नहीं है लेकिन जब भनसाली ने इस फिल्म को बनाने के बारे में सोचा था तब वे ईशान खटर को लीड रोल देना चाहते थे हाला कि ईशान ने उस समय इस बात की पुष्टी नहीं की थी विजह की तीसी फिल्म जिसका रीमेक बनेगा यह विजह की तीसी फिल्म होगी जिसका हिंदी में रीमेक बन रहा है इसके पहले अरजुन रेड़ी का रीमेक कबीर सिंग बना जिसमें शाहिद कपूर लीड रोल में थे फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर रीकॉर्ड कमाई की थी इसके बाद फिल्म डियर कॉम्रेड के हिंदी रीमेक के राइट्स करन जोहर ने खरीदे हैं और अब यह तीसी फिल्म है जिसके राइट्स रोहित ने खरीदे हैं